हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों एलआईसी का आईपीओ, ठीक है, देखिए काफ़ी चर्चा में रहा है, लगभग दो साल हो चुके हैं, ठीक है, और अब तो लॉन्च होने की डेट भी आ चुकी थी कुछ सोर्स के द्वारा, लेकिन दोस्तों जो यूक्रेन रसिया का युद्ध चल रहा था जिसके कारण मार्केट का माहौल काफ़ी ख़राब हो चुका था, तो वो उस समय लॉन्च नहीं हुआ। ये बताया जा रहा था कि दोस्तों जो फाइनेंशियल ईयर बीत चुका है मार्च में ही वो आईपीओ आ जाएगा, लेकिन दोस्तों जब वो नहीं आ पाया, लेकिन दोस्तों कुछ एक बार फिर से सोर्सेज के जरिए, रिपोर्ट के जरिए जो न्यूज़ है वो निकल के आ रही है कि इस महीने इस तारीख तक दोस्तों एलआईसी का आईपीओ आ सकता है। तो ये हमारे लिए एक और बहुत बड़ी न्यूज़ आते देखने को मिल रही है, ठीक है। और एलआईसी के आईपीओ के रिलेटेड एक काफ़ी बड़ी पॉजिटिव अपडेट है ये दोस्तों इन्वेस्टर के रिलेटेड, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या है न्यूज़ और किस महीने के आसपास ये आईपीओ आ सकता है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक ही चीज़ मैं आपको बोलूँगा, अगर आपने चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो चलिए जो न्यूज़ है उसको फॉलो करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मनी कंट्रोल की साइट के ऊपर मैं आप लोगों को लाया हूँ और ये अपडेशन है ना कल का है वैसे तो, ठीक है, लेकिन दोस्तों आज भी बहुत सारी न्यूज़ जो साइट है उस पर अपडेट हुआ है, लेकिन मुझे मनी कंट्रोल पे बेस्ट लगा तो जिसके कारण मैं आया हूँ। देखिए LIC IPO सरकार 12 मई से पहले लॉन्च कर सकती है एलआईसी का आईपीओ, करीब पाँच से छः पर पाँच से छः परसेंट हिस्सा बेचने की तैयारी, ठीक है। देखिए पाँच से छः परसेंट ये पहले से तैयारी थी, ठीक है। अब बता दिया गया है दोस्तों कि 12 मई से पहले ये आईपीओ लॉन्च हो सकता है, मतलब अप्रैल चल रहा है, ठीक है। ऑलमोस्ट आप पकड़ के चल सकते हो कि एक महीना पाँच दिन बचा हुआ है दोस्तों 12 मई की डेट को। अब उसके पहले की अगर बात हो रही है तो प्रोसेस तो दोस्तों 20 तारीख के बाद से चालू हो जाना चाहिए और 20 तारीख के बाद यहाँ पर दोस्तों डेट आ जाना चाहिए कि दोस्तों, क्योंकि लगभग 10 दिन का पूरा प्रोसेस रहता है आईपीओ का, तो यहाँ पर 12 मई तक का जो समय है वो हो सकता है। तो 20 तारीख के बाद अगर डेट आ जाती है तो सॉरी 20 अप्रैल के बाद अगर डेट आ जाती है तो बहुत अच्छा रहेगा यहाँ पर इन्वेस्टर के लिए। चलिए नीचे नीचे भी डिटेल्स देखते हैं। अब देखिए देश की सबसे बड़ी बीमा कंपनी एलआईसी का आईपीओ इस साल मार्च में आने वाला था, लेकिन बाजार के ज़बरदस्त उतार चढ़ाव के कारण ये टल गया। हालांकि अब सरकार मई में एलआईसी का इश्यू लॉन्च करने की तैयारी में है, ठीक है। सीएनबीसी टीवी एटी ने 5 अप्रैल को सूत्रों से बातचीत के आधार पर यह जानकारी दी है, ठीक है। एक पॉजिटिव अपडेट है। सूत्रों ने बताया है कि सरकार रेड हेरिंग प्रोस्पेक्शन को लेकर बेकर्स और फाइनेंशियल एडवाइजर के संपर्क में है। आरएचपी, ठीक है, के मायने ऑफर डायरेक्ट में है जो इशू लाने वाली कंपनी लिस्टिंग से पहले मार्केट रेगुलेटर सेबी को देती है, ठीक है। मतलब दोस्तों ये सब चीज़ जैसे सेबी को देती है तो वहाँ से भी कुछ रहते हैं दोस्तों जो न्यूज़ एजेंसी वो वहाँ पर बैठे रहते हैं जो न्यूज़ को बाहर लाते हैं, ठीक है। आरएचपी के साथ ही एलआईसी के आईपीओ का इशू प्राइस फिक्स हो जाएगा, ठीक है। मतलब दोस्तों प्रोसेस अब काफ़ी तेज़ी से चलने लगी है। साथ ही ये पता चल जाएगा कि कंपनी का इशू कब खुल रहा है। सूत्रों ने यह भी बताया है कि सरकार का एलआईसी में के इशू में पाँच परसेंट से ज़्यादा हिस्सेदारी बेच सकती है, ठीक है। यह भी एक बहुत बड़ी अपडेट है। उसके साथ ही LIC IPO की जानकारी रखने वाले सूत्रों ने बताया है कि कंपनी के अधिकारी अधिकारी चुनौती भरे माहौल में काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि वैसे मार्केट अब वैश्विक अनिश्चितताओं से उभर चुका है। मतलब दोस्तों जो नेगेटिव न्यूज़ थी जैसे कि इन्फ्लेशन, ठीक है, जो काफ़ी ज़्यादा परेशान कर रहा था, तो आपने देखा कि एफओएमसी ने क्या किया दोस्तों, मतलब फेड ने रेट हाइक करके उसको थोड़ा कंट्रोल करने की भी कोशिश की, पूरा कंट्रोल में नहीं हुआ, थोड़ा लिक्विडिटी मार्केट से कम करने की कोशिश की। सेम वैसे ही कंडीशन आरबीआई भी कर सकता है, उसकी मॉनेटरी पॉलिसी छः सात आठ को रहेगी और आठ को आउटकम आएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जो आपने देखा था क्रूड ऑयल का प्राइस बढ़ रहा, मार्केट ऊपर नीचे हो रहा, युद्ध चल रहा, जिसके कारण काफ़ी परेशानी, काफ़ी सेलिंग प्रेशर, तो उस उससे दोस्तों क्या हुआ, अब मार्केट उभर चुका है, मतलब मार्केट में एक रिकवरी आ चुकी है। तो ये सही समय है दोस्तों, ठीक है, कि जो आईपीओ एक महीने पहले आना था वो अब आ सकता है, क्योंकि मार्केट का जो माहौल है वो पूरी तरीके से शांत हो चुका है, ठीक है। चलिए नीचे देखते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हो सूत्रों ने सीएनबीसी टीवी एटी को यह भी बताया कि 18 मार्च को सेबी ने एलआईसी को इशू बेचकर फंड जुटाने की अनुमति दे दी है, ठीक है। ये भी एक बहुत बड़ा अपडेट है, ठीक है। सेबी को जमा ड्राफ्ट रेडी रेड हेरिंग पासपोर्ट के मुताबिक सरकार 31 करोड़ इक्विटी शेयर बेचेगी, ठीक है, जो सबको पता है। आईपीओ का एक पोर्शन एंकर इन्वेस्टर के लिए रिजर्व होगा, इशू का करीब 10 परसेंट हिस्सा पॉलिसी होल्डर के लिए अलग रखा जाएगा, ये भी सबको पता है। सरकार पहले फिजिकल ईयर 2022 में अपनी 5 परसेंट हिस्सेदारी बेचकर तिरसठ करोड़ रुपए जुटाने की तैयारी में थी, लेकिन बाजार के उतार चढ़ाव के कारण एलआईसी का इशू मार्च 2022 तक लॉन्च नहीं हो पाया। फिजिकल ईयर 2022 में सरकार ने विनिवेश योजना का टारगेट घटाकर अठहत्तर हज़ार रुपये कर दिया था, ठीक है। जो पहले दोस्तों इतना था तो उसको इतना ही करा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके साथ ही पूरी तरह ऑफर फॉर सेल, देखिए एलआईसी का आईपीओ पूरी तरह ऑफर फॉर सेल होगा, इसमें सरकार अपनी हिस्सेदारी बेचेगी, कोई फ्रेश इशू जारी नहीं किया जाएगा। एलआईसी में सरकार के पास 100 परसेंट हिस्सेदारी, यानी दोस्तों छः छः सौ बत्तीस दशमलव उनचास करोड़ शेयर है, इतने शेयर है, ठीक है। कंपनी के शेयर की फेस वैल्यू दस रुपये है, ठीक है। ये भी सब चीज़ डिटेल पूरी बाहर आ रही है। भारतीय शेयर बाजार का सबसे बड़ा इशू, ये तो सभी को पता है, एलआईसी का इशू भारतीय शेयर बाजार के इतिहास का सबसे बड़ा आईपीओ है। कंपनी की लिस्टिंग होने के बाद इसका मार्केट कैप वैल्यूएशन रिलायंस और टीसीएस जैसी टॉप कंपनियों के बराबर पहुंच जाएगा। अभी तो टीसीएस का नाम नहीं ले सकते, अभी सॉरी अभी ले सकते हैं, अठारह महीने बाद तो दोस्तों एचडीएफसी और एचडीएफसी बैंक का जो मर्जर हो रहा है, ठीक है, वो दोनों कंपनी जब एक हो जाएगी वो टीसीएस से ऊपर निकल जाएगी, ठीक है, अठारह महीने बाद। तो भी दोस्तों उनका वैल्यूएशन क्या रहेगा, एलआईसी से तो नीचे ही रहेगा, वो तो देश की नंबर वन कंपनी बन जाएगी एलआईसी मार्केट कैप के मुकाबले में। अब तक है वक्त, देखिए एलआईसी का इशू लाने के लिए सरकार के पास बारह मई तक का वक्त है, ठीक है। अगर सरकार बारह मई तक इशू नहीं ला पाती है तो सेबी के पास दोबारा डीआरएचपी जमा करना होगा, जो फिर एक लंबा प्रोसेस हो सकता है, ठीक है। बारह फरवरी को डीआरएचपी जमा किया था, इस हिसाब से बारह मई तक इशू लाना होगा, ठीक है। मतलब दोस्तों दो महीने रहते हैं डीआरएचपी जमा करने के बाद कि दो महीने के अंदर अंदर आपको आईपीओ लाना है, अदरवाइज आपकी दो महीने की डेट अगर निकल जाती है साठ दिन की, तो उसके बाद आपको फिर ये ड्राफ्ट क्या करना पड़ता है दोस्तों, सेबी के पास जमा करना पड़ता है, फिर पूरी प्रोसेस होती है दोस्तों पूरी, जिस प्रकार से पहले दो महीने में करी थी वैसी, देन उसके बाद फिर आपको आईपीओ आता है। तो ये काफ़ी लेट हो जाएगा क्योंकि दोस्तों ये सूत्रों ने इसी प्रकार से अनुमान लगाया है। इस मामले की जानकारी रखने वाले एक अधिकारी ने बताया, हमारे पास आईपीओ लाने के लिए बारह मई तक का समय का वक्त, वक्त है, मतलब वही समय है। हम बाजार के उतार चढ़ाव पर नज़र बनाए हुए हैं और जल्द ही प्राइस बैंड के साथ आर एच पी फाइल करेंगे, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट फाइल रहती है, प्राइस बैंड कब खुल रहा है, कब क्लोज हो रहा है, ठीक है, और कितना इशू रहेगा, किस किस प्रकार से रहेगा, ये सब चीज़ दोस्तों आर एच पी फाइल में हो जाएगी, ठीक है। चलिए नीचे देखते हैं, तो देखा जाए तो काफ़ी अच्छा न्यूज़ है। अब मार्केट का आज का माहौल देखते हैं क्या देखने को हमें मिला है। उससे पहले आप देख सकते हो, देखिए बीस घंटे पहले आज तक के साइट पे आया, इस तारीख से पहले आ सकता है ग्रेट इंडियन आईपीओ, जाने क्या है सरकार का प्लान, ठीक है। उसके बाद देखिए मनी कंट्रोल का तो अपडेट मैंने बता दिया। पाँच घंटे पहले देखिए एलआईसी का आईपीओ, बाजार के उतार चढ़ाव ने कम की एलआईसी की वैल्यू, ठीक है, जो अठहत्तर हज़ार करोड़ का था वो अब तिरसठ हज़ार करोड़ के आसपास ही आ रहा है, ठीक है। ज़्यादा हिस्सा बेचकर भी कम पूंजी जुटा पाएगी सरकार। जो पहले योजना थी दोस्तों मार्केट के माहौल को देख के, ठीक है, वो योजना अब दूसरी बार जो मार्केट का माहौल था उसको देख के बदलनी पड़ी, ठीक है। तो मतलब काफ़ी ज़्यादा गवर्नमेंट के ऊपर भी प्रेशर है दोस्तों इस आईपीओ से रिलेटेड और जो वैल्यूएशन है उसके रिलेटेड, ठीक है। अब ये तो नहीं है कि मन से दोस्तों वो वैल्यूएशन बना के बेच रहा है। पहले दोस्तों इतनी ही हिस्सेदारी अठहत्तर हज़ार करोड़ में बेची जा रही थी, ठीक है। अब दोस्तों मात्र वो तिरसठ करोड़ में ही इतनी हिस्सेदारी क्या कर रही है, बेचे जा रही है। तो प्रॉब्लम दोस्तों दोनों जगह है, पहले इतना गवर्नमेंट के पास फंड आता लेकिन अब वो इतना ही आएगा, ठीक है। अब कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, वो तो गवर्नमेंट का काम है, ठीक है, लेकिन जो अपडेट आया वो तो हम आप लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं। अब देखते हैं हम मार्केट का क्या माहौल रहा आज का।
अब यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों निफ्टी फिफ्टी आज गिरावट देखने को मिली, ठीक है, लगभग आधे परसेंट से ज़्यादा की, और सत्रह हज़ार आठ सौ सात रुपये पैंसठ पैसे पर स्टॉक क्लोज हुआ। लास्ट पाँच दिन में आप देख सकते हो स्टॉक में बहुत जोरदार रिकवरी आई थी और बहुत जोरदार लेवल तक दोस्तों मार्केट चले गया था अठारह हज़ार सौ रुपये के लेवल तक, ठीक है। और वहाँ से ऑलमोस्ट आप मान के चल सकते हो कि तीन सौ पॉइंट की गिरावट मार्केट में एक बार फिर से आ चुकी है, ठीक है। जो रिकवरी आई है दोस्तों लास्ट एक महीने में, ये बहुत जोरदार रिकवरी रही थी दोस्तों मार्केट के अकॉर्डिंग, और यही माहौल को देख के दोस्तों गवर्नमेंट का फिर से मन हुआ कि चलो ठीक है अब हम आईपीओ लेके आ जाते हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों एक बार फिर से अभी माहौल बिगड़ते देखने को मिल रहा है, या आज वो दो दिन में जो गिरावट आई उसके कारण फिर से हमें देखने को मिलेगा कि कहाँ तक गिरावट आती है, कहाँ तक है। एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल हम मान के चल सकते हैं सत्रह हज़ार पाँच सौ से सत्रह हज़ार छः सौ तक। एक बार फिर ब्रेक होता है तो उम्मीद करते हैं कि एक बार फिर से सत्रह हज़ार तक मार्केट जा सकता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। कहीं ना कहीं से छोटी सी पॉजिटिव न्यूज़ तो आ ही जाएगी मार्केट से रिलेटेड। तो ये था दोस्तों एल आई सी से LIC IPO के रिलेटेड अपडेट, ठीक है, जो पूरा डिटेल में आप लोगों को शेयर किया, ठीक है। तो ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।